हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका AMKAY CLASSES में। तो कल के क्विज़ में हमने ट्रांसपोर्टेशन एंड Communication आपने टेलीग्राम क्विज़ अटैम्प्ट किया होगा, जिसमें आपने ट्वेल्व क्वेश्चंस अटैम्प्ट किए थे और ये क्विज़ भी आपका बारह बजे हुआ था। ठीक है, जैसा कि अगर आप चैनल पर न्यू हो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर टेलीग्राम चैनल AMKAY CLASSES पर हर दिन टेलीग्राम क्विज़ कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, जिसमें आपके जितने भी मेन टॉपिक्स हैं, जनरल अवेयरनेस सेक्शन, इसी के साथ साथ बाकी जो भी सब्जेक्ट्स हैं उन सबको अब हम क्या करेंगे, उन सब के टॉपिक्स, मतलब बिल्कुल टॉपिक वाइज टॉपिक उन सभी के टेस्ट कंडक्ट करवाए जा रहे हैं, एक बारह बजे और एक शाम को सात बजे। तो ये दोनों अगर आपको अटैम्प्ट करने हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर दीजिए। और इन्हीं क्विज़ को हम अगले दिन हमारे यूट्यूब चैनल, जो ये चैनल अभी आप देख रहे हैं, यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं, तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई भी किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और एक और बात दोस्तों कि कई लोग बोल रहे थे कि आप ये जो टेलीग्राम क्विज़ है इनकी पीडीएफ प्रोवाइड करो, तो दोस्तों इन सभी की पीडीएफ प्रोवाइड करना काफ़ी थोड़ा एक मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि लगभग forty plus Telegram quizzes already scheduled हैं, तो इतनी ज़्यादा पीडीएफ अगर आपको प्रोवाइड की जाए तो ये एक टाइप का बल्क टाइप हो जाएगा हमारे इस उस चैनल पे। तो हम क्या करेंगे कि कोशिश करेंगे कि जब आपके हम मॉक टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे, जिसमें आपके पूरे, जैसे कि अगर थर्टी मार्क्स की जनरल अवेयरनेस सेक्शन है तो ये पूरी जनरल अवेयरनेस सेक्शन जब हम थर्टी मार्क्स की आपका वो क्विज़ लेंगे तो उसकी पूरी पीडीएफ हम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल ये जो फोर्टी प्लस ऑलरेडी शेड्यूल्ड हैं, तो इन सभी की अगर आपको टेलीग्राम पर पीडीएफ चाहिए तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा ये सभी की। पर हम कोशिश करेंगे कि अगर हमें जितनी भी हमारे सभी फ़िलहाल पड़ी हैं हम वो सब की सब आपको अगर हम प्रोवाइड कर सकें तो कोशिश करेंगे कि कर दें। तो आइए हम आज की जो ये टेलीग्राम क्विज़ है इसको स्टार्ट करते हैं। टेलीग्राम क्विज़ नंबर थर्टी फाइव जो आपने ट्रांसपोर्टेशन एंड Communication पर दिया था, और फर्स्ट क्वेश्चन इसका है आपके सामने, which national highway connects Delhi and Kolkata via Varanasi. इनमें से कौन सा नेशनल हाईवे दिल्ली कोलकाता को, दिल्ली और कोलकाता को वाराणसी से कनेक्ट करता है? ठीक है, ऑप्शन है N H four, N H ten, N H two या फिर एन एच सिक्स। तो एन एच आपको पता है नेशनल हाईवे, ठीक है, तो इनमें से कौन सा राइट आंसर होना चाहिए, कौन सा है right answer? The right answer is N H two, option C is the right answer. देखिए एन एच टू की अगर बात की जाए नेशनल हाईवे टू की, तो ये सिक्स स्टेट्स, इंडिया में सिक्स स्टेट्स को ये कनेक्ट करता है। तो जो नॉर्थ इंडिया की जो स्टेट्स हैं इनको ये कनेक्ट करता है, जिसमें अगर मैं बात करूँ दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल तक ये पूरा नेशनल हाईवे जाता है। तो इस तरह से ये पूरी सिक्स स्टेट्स को कनेक्ट करता है, ठीक है। National highway connects Delhi and Kolkata, इसी में ही दिल्ली भी आ गया, वेस्ट बंगाल, कोलकाता, और इसको ये वाराणसी से कनेक्ट करता है। तो ये आपको ये टोटल सिक्स स्टेट्स भी याद होनी चाहिए, दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड एंड वेस्ट बंगाल, ये सबको कनेक्ट करता है N H two. Next question पे मूव करते हैं, question number second, which one of the following national highways passes through Maharashtra, Chhattisgarh and Odisha. इनमें से कौन सा नेशनल हाईवे महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और ओडिशा से पास होता है? ऑप्शन है N H four, N H five, N H six या फिर N H seven. Right answer है national highway six, N H six ये करता है इन स, इन सभी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा से ये पास होता है। अगर बात की जाए ये कहाँ कहाँ से निकलता है, कहाँ मतलब कौन कौन से स्टेट से ये पास होता है, तो फिर गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड और वेस्ट बंगाल, इस तरह से ये पूरा कनेक्ट होता है, ये पूरा हाईवे, ठीक है। N H six, Gujarat, Maharashtra, Chhattisgarh, Odisha, Jharkhand and West Bengal. Next question, question number three है आपके सामने, golden quadrilateral project for the development of national highways was initiated by. Golden quadrilateral project जो नेशनल हाईवे के डेवलपमेंट के लिए किसके द्वारा इनिशिएट करवाए गए थे? ऑप्शन है P V Narasimha Rao, I K Gujral, Manmohan Singh ji या फिर अटल बिहारी वाजपेयी। तो पहली बात तो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट दोस्तों ये वो प्रोजेक्ट होते हैं जिसमें जिसका मेन काम क्या होता है, जो मेन इंडस्ट्रीज़ होती है ना कंट्रीज़ की, जो मेन इंडस्ट्रीज़ उनको कनेक्ट करना, उनके लिए ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन थोड़ा बेहतर बनाना, स्मूथ बनाना, तो ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट के अंडर आता है। अब ये बात की जा रही है ये इनिशिएट किसके द्वारा करवाया गया था, तो इसका राइट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है, जो हमारे फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं अटल बिहारी वाजपेयी जी। ऑप्शन डी है यहाँ पर राइट आंसर, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number fourth, national highway one D connects Leh to Kashmir valley through dash pass. तो ये क्वेश्चन आप सभी को आता होगा। ये क्वेश्चन हमने ट्रांसपोर्टेशन एंड कम्युनिकेशन जब हमने जम्मू एंड कश्मीर का भी पढ़ा था, जम्मू एंड कश्मीर इकॉनमी में जब हम वहाँ के नेशनल हाईवेज पढ़ रहे थे तो वहाँ पर नेशनल हाईवे वन डी का जिक्र हुआ था। तो वहाँ पर आपको ये पता होगा ले टू कश्मीर वैली को जो ये नेशनल हाईवे कनेक्ट करता है ये कौन से पास से होकर गुजरता है, मतलब कौन से पास से ये निकलता है। तो ऑप्शन है खाइबर, जोजिला, नथुला या फिर काराकोरम। तो नाम से ही आपको पता चल रहा होगा जोजिला पास, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर है राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, question number five, National highway one connects Delhi to, national highway one Delhi को किससे कनेक्ट करता है? ऑप्शन है चेन्नई, कोलकाता, मुंबई या फिर अमृतसर। तो ये आपको पता होना चाहिए नेशनल हाईवे जो वन है ये किसको किसको दिल्ली को किससे कनेक्ट करता है? अमृतसर से। Option D is the right answer. ठीक है, नेशनल हाईवे वन दिल्ली को अमृतसर से कनेक्ट करता है। सिक्स क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Which of the following sea port is nearest to Rourkela steel plant. इनमें से कौन सा सी पोर्ट सबसे पास है किसके? रूरकेला स्टील प्लांट के। तो पहले आपको पता पता होना चाहिए कि रूरकेला स्टील प्लांट कहाँ पर है। ये है रूरकेला ओडिशा में। कौन सी स्टेट में? ओडिशा में ये प्लांट है। और अब बात पूछी जा रही है कि इसके जो ये रोड रूरकेला स्टील प्लांट है इसके सबसे पास वाला सी पोर्ट कौन सा है? सबसे पहली चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए कि रूरकेला स्टील प्लांट कहाँ पर है। रूरकेला स्टील प्लांट है ओडिशा स्टेट में, ठीक है, ओडिशा स्टेट में है। और दूसरी बात, कभी अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है कि which of the following sea port is nearest to the Rourkela steel plant. इस प्लांट के सबसे पास वाला सी पोर्ट कौन सा है? अगर कोई प्लांट है दोस्तों, ठीक है, रूरकेला स्टील प्लांट, अगर वहाँ पर हमें ट्रांसपोर्टेशन करनी है, मिनरल्स को पहुँचाना है, ट्रांसपोर्ट करना है, तो हम सबसे पास वाले सी पोर्ट से ही वहाँ वहाँ से उसकी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं मिनरल की उस प्लांट तक, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पास वाला sea port Rourkela steel plant जो उड़ीसा में इसके पास कौन सा है, वो है Paradip. Option D is the right answer. और यहाँ से पारादीप से आखिर यहाँ पर कौन सा मिनरल ट्रांसपोर्ट किया जाता है, इसके ऊपर आगे क्वेश्चन है, वो आपको वहाँ पर पता चलेगा, ठीक है। पारादीप सी पोर्ट से रूरकेला स्टील प्लांट के लिए कौन सा जो मिनरल है वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर है। सेवन्थ क्वेश्चन है, which ports are located on the eastern coast of India. India के ईस्टर्न कोस्ट में कौन से पोर्ट्स लोकेटेड हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन तो आपको देख रहे होंगे, आप देख रहे होंगे Kandla and Haldia, Haldia and Cochin, Paradip and Kandla या फिर पारादीप एंड हल्दिया। तो पहली बात, अगर मैं कंडला एंड कोचिन इन दोनों की ये बात करता हूँ, ये दोनों कौन कौन से, कंडला और कोचिन, ये दोनों है वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया, ठीक है। कहाँ पर है ये दोनों? वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया में।
अब एक और बात, ये दोनों वेस्टर्न कोस्ट, यानी कि देखो ये चार डायरेक्शन होती है ना, ईस्ट वेस्ट, ईस्ट वेस्ट, इस तरफ आती है वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया पर कंडला और कोचिन। कहाँ कहाँ पर है? कंडला है गुजरात में, कोचिन कहाँ पर है? ये है केरला में, ठीक है। ये आ गई वेस्टर्न कोस्ट। क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है? ईस्टर्न कोस्ट, और ईस्टर्न कोस्ट, कोस्ट में कौन कौन से है? ईस्टर्न कोस्ट में है Paradip and Haldia. Option D यहाँ पर है राइट आंसर। ये दोनों कहाँ पर लोकेटेड है? On the eastern coast of India. और कहाँ कहाँ पर है ये? पारादीप अभी हमने ऊपर पढ़ा, ओडिशा। हल्दिया ये कहाँ पर है? ये है वेस्ट बंगाल में, ठीक है। ऑप्शन डी यहाँ पर है राइट आंसर। तो इसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number eighth, the first port developed after independence was. Independence के बाद पहला पोर्ट कौन सा बनाया गया था? ऑप्शन है न्यू मंगलपुर, मुंबई, कंडला या फिर न्हावा शेवा। तो राइट आंसर आपको पता होना चाहिए, it is option C Kandla, ठीक है। देखिए क्या था कि पार्टीशन जब हुआ था, जब पाकिस्तान बना था, तो जो कराची, जो हमारा कराची पोर्ट था, ये पाकिस्तान को चला गया, ठीक है। अब सिर्फ मुंबई पोर्ट पर ही, मुंबई सी पोर्ट पर ही बिल्कुल काम का लोड ना आ जाए, तो इस, इसको पूरे वर्क को रिड्यूस करने के लिए, थोड़ा न्यूट्रलाइज करने के लिए कंडला पोर्ट भी बनाया गया था। यहाँ ये कहाँ बनाया था? कूच गुजरात, ठीक है, गुजरात में ये बनाया गया था, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए, पहला जो स्पॉट है जो इंडिपेंडेंस के बाद डेवलप किया गया था कंडला में, कंडला सी पोर्ट, और कौन सी स्टेट ने बनाया गया ये? गुजरात में। ऑप्शन सी है यहाँ पर right answer. Next question, question number ninth, who among the following is the major item of export from Paradip port? यही क्वेश्चन मैं ऊपर बात कर रहा था। इनमें से कौन सा मेजर आइटम है जिस जो एक्सपोर्ट किया जाता है कहाँ से? पारादीप पोर्ट से। ऑप्शन है राइस, टी, फिश या फिर आयरन ओर। तो क्या ट्रांसपोर्ट किया जाता है? आयरन ओर, ठीक है, आयरन ओर ऑप्शन डी है राइट आंसर। देखिए अब आयरन की अगर बात की जाए, ये काफ़ी ज़्यादा भारी होता है, ठीक है, तो इसकी ट्रांसपोर्टेशन इतनी आसानी से नहीं हो सकती। तो इसीलिए हमने जो ऊपर पढ़ा था पारादीप पोर्ट से, क्योंकि Paradip port Rourkela steel plant के सबसे ज़्यादा पास था, क्योंकि दोनों उड़ीसा में है, ठीक है, तो सबसे पास होने के कारण ही पारादीप पोर्ट से जो मिनरल आयरन हो रहा है वो ट्रांसफ़र, ट्रांसपोर्ट किया जाता है रुड़कीला स्टील प्लांट में। ओके, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Question number tenth, which of the following is not a natural port? इनमें से कौन सा एक नेचुरल पोर्ट नहीं है? तो ऑप्शन है चेन्नई, मुंबई, कोचिन या फिर पारादीप। तो राइट आंसर सभी को पता होना चाहिए, चेन्नई A is the right answer. Chennai जो नेचुरल पोर्ट नहीं है, बाकी मुंबई, कोचिन एंड पारादीप ये तीनों नेचुरल पोर्ट्स के अंडर, नेचुरल सी पोर्ट के अंडर आते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर right answer, Chennai port is not a natural port. Option question number eleventh है, where is Kandla port located in. ऊपर अभी हमने पढ़ा था कंडला पार्ट पोर्ट कहाँ पर लोकेटेड है। ऑप्शन है gulf of Kutch, Kori creek, gulf of Khambhat या फिर नन ऑफ this. तो कूच बिहार, कूच गुजरात अभी हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर होगा right answer, gulf of Kutch. Kandla port कहाँ पर है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था गुजरात में, गुजरात स्टेट में, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ। आज की इस क्वेश्चन जो ये टेलीग्राम क्विज है इसका लास्ट क्वेश्चन है, the last three digits of a pin code represents. तो पिन कोड आपको पता है जो छः डिजिट्स का होता है, इसके जो लास्ट तीन डिजिट्स होते हैं ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं। ऑप्शन है जोन, सब जोन, सॉर्टिंग डिस्ट्रिक्ट या फिर मेलिंग रूट। तो ये जो लास्ट थ्री डिजिट्स होते हैं ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं, सॉर्टिंग डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर है राइट आंसर। तो इसी के साथ दोस्तों हमारे ये पूरे ट्वेल्व क्वेश्चंस जो इस क्विज़ में थे ट्रांसपोर्टेशन एंड Communication में ये कंप्लीट होते हैं। और मिलते हैं फिर आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम आपके लिए नेक्स्ट क्विज़ लेकर आएंगे। और जो भी चैनल पर नहीं हो तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हर दिन बारह बजे वाला और सात बजे वाला क्विज़ अटैम्प्ट करते रहिए, ये आपकी रिवीजन में काफ़ी आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो हमारी तरफ से अभी फ़िलहाल इतना ही और मिलते हैं फिर आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में।